हेलो दोस्तों, तो आज एक नया हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। लेकिन अगर इस चैप्टर की बात करें तो जो हम बेसिक मैथ पढ़े थे, ठीक है, बेसिक मैथ के बाद ये हमारा दूसरा चैप्टर होना चाहिए, जिससे कि हमें physics यानी भौतिक विज्ञान की जो भी चीज़ें हैं वो आसानी से समझ में आ सके, ठीक है। तो ये चैप्टर हमारा होता है समतल में गति। इस चैप्टर के अंदर ये पार्ट होता है, लेकिन इस पार्ट को हम पहले ही पढ़ेंगे ताकि जो आगे चैप्टर्स हम पढ़ने वाले हैं उनमें हमें कोई भी दिक्कत ना हो, इसके लिए, ठीक है। क्योंकि इसमें आप देखेंगे कि जैसे वेक्टर एनालिसिस यानी सदिश विश्लेषण की बात कर रहे हैं, इन चैप्टर्स में जो भी चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं, जैसे भौतिक राशि क्या होती है, सदिशों का निरूपण कैसे किया जाता है, या सदिशों के प्रकार कितने, अ, कितने प्रकार के होते हैं, सदिशों को जोड़ा कैसे जाता है, घटाया कैसे जाता है, इनका गुणनफल कैसे किया जाता है, इनका वियोजन यानी कंपोनेंट कैसे किया जाता है, ये सारी चीज़ें अपने को पहले पता होनी चाहिए, ठीक है। देखिए, हम इस वाले पोर्शन में बहुत ज़्यादा टाइम तो नहीं लेंगे, लेकिन हाँ फिर भी हम इन सारी हेडिंग्स को पढ़ेंगे, जिससे कि हमारा कम से कम physics यानी भौतिक विज्ञान के अंदर जो आगे आने वाले चैप्टर्स हैं उनमें हमारा पूरा कमांड बन सके, ठीक है। इसके लिए हमें पहले इन दो चैप्टर्स को पढ़ना होता है, जैसे बेसिक गणित हम पढ़े थे उसे, और उसके बाद वेक्टर एनालिसिस यानी सदिश विश्लेषण को पढ़ना होता है, ठीक है। अच्छा, हम आपको पहले जो, अ, कोई भी चीज़ लिखवाएंगे तो कुछ जो, अ, इम्पोर्टेंट बातें होंगी उनकी हम आपको इंग्लिश भी सिखाते चलेंगे ताकि वो आप साथ में समझ सकें, ठीक है। तो देखिए, हम बात करने जा रहे हैं, चैप्टर हमारा है सदिश विश्लेषण, जिसे हम बोलते हैं वेक्टर एनालिसिस। अब इसमें देखिए, सबसे पहले अपने को ये सीखना है कि भौतिक राशि होती क्या है, मतलब हम बात करेंगे फिजिकल क्वांटिटी के बारे में, ठीक है। हम जानेंगे कि फिजिकल क्वांटिटी होती क्या है। उसके बाद हम देखेंगे सदिशों का निरूपण, यानी कि जो फिजिकल क्वांटिटीज़ हैं इनको रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है, यानी कि Representation of vectors, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे कि जो सदिश होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, यानी टाइप्स ऑफ वेक्टर, ये देखेंगे। फिर इसके बाद हम देखेंगे कि सदिशों को जोड़ा कैसे जाता है, यानी कि एडिशन ऑफ वेक्टर्स। उसके बाद सदिशों का व्यकलन, जिसे हम घटाना भी कहते हैं, यानी सब्सट्रैक्शन ऑफ वेक्टर्स, ये देखेंगे। फिर देखेंगे सदिशों का घटकों में वियोजन, यानी resolution of vectors in component, ठीक है। लास्ट में हम पढ़ेंगे सदिशों का गुणनफल, यानी वेक्ट, अ, मल्टीप्लिकेशन ऑफ वेक्टर्स, किस तरीके से सदिशों को सदिशों को मल्टीप्लाई किया जाता है, उनको गुणा, उनका गुणा कैसे किया जाता है, ये सारी चीज़ें अपन सीखेंगे। लेकिन हमारी सबसे पहली जो हेडिंग है, सबसे पहले तो हम ये जानेंगे कि जो सदिश राशि यानी कि फिजिकल क्वांटिटी होती है ये होता क्या है। ठीक है, अच्छा हम आपको सबसे पहले ये समझा लेंगे, फिर हम आपको जो परिभाषा होगी वो परिभाषा भी हम लिखवा देंगे जो आपके बोर्ड स्क्रीन पे आएगा और आप उसे देखेंगे। ठीक है, तो चलिए, हाँ जी, इसमें एक बात आपको और ध्यान रखना है कि जो भी चैप्टर हम 11th का पढ़ेंगे, अगर आप किसी कंपटीशन की भी प्रिपरेशन करते हैं उनमें भी इन चैप्टर्स का भरपूर यूज़ होगा। इसीलिए आपको कॉपी जो बनानी है वो अच्छी कॉपी बनानी है, मतलब एकदम से फेयर आपका अच्छा होना चाहिए जिससे कि ये भविष्य में आपके काम में आ सके। ठीक है, चलिए तो हम सबसे पहले समझते हैं कि भौतिक राशि होती क्या है। तो देखिए, हम बोलते हैं कि जिन राशियों के द्वारा जो विभिन्न भौतिक घटनाएँ होती हैं उनको समझाया या व्यक्त किया जा सके वही होती हैं भौतिक राशियाँ या भौतिक राशि, उसे ही बोलते हैं। ठीक है, अगर हम भौतिक राशि की बात करें तो जनरली हम देखेंगे कि भौतिक राशि को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। एक होती है सदिश राशि और दूसरा होता है अदिश राशि। ठीक है, सदिश राशि क्या होती है? सदिश राशि वो होती है जिसमें डायरेक्शन भी हो, यानी कि दिशा और परिमाण दोनों हो, उनको बोला जाता है सदिश राशि। लेकिन अगर अदिश राशि की बात करें तो अदिश राशि वो होते हैं जिनमें केवल और केवल परिमाण उपस्थित होता है लेकिन दिशा नहीं होती है, उनको बोलते हैं अपन अदिश राशि। ठीक है, तो चलिए समझते हैं इसे। तो हम सबसे पहले ये देखेंगे कि जो फिजिकल क्वांटिटी यानी भौतिक राशियां हैं उनको हम दो कैटेगरी में डिवाइड करेंगे। एक होती है आपकी अदिश राशि, अदिश राशि जिसे हम बोलते हैं स्केलर क्वांटिटी, स्केलर क्वांटिटी ये बोला जाता है स्केलर क्वांटिटी। और दूसरा हमारा होता है सदिश राशि, सदिश राशि जिसे हम बोलते हैं वेक्टर क्वांटिटी, वेक्टर क्वांटिटी। अब जरा इस चीज़ को समझिएगा। अगर हम बात करें अदिश राशि की तो हम बोलते हैं कि वह भौतिक राशि जिसमें केवल और केवल परिमाण उपस्थित हो। क्या हो? परिमाण उपस्थित हो, मतलब परिमाण तो हो लेकिन दिशा न हो।
परिमाण हो लेकिन दिशा न हो, ऐसी राशि को बोलते हैं अदिश राशि या स्केलर क्वांटिटी। ठीक है, अगर हम अदिश राशि की बात करें तो इसमें आप उदाहरण देख सकते हैं। जैसे जैसे हम बात करें तो दूरी होती है, दूरी एक अदिश राशि होती है, दूरी को बोलते हैं डिस्टेंस, दूरी को क्या बोला जाता है, डिस्टेंस। ठीक है, फिर चाल, तो चाल को क्या बोलते हैं, चाल को बोलते हैं स्पीड। ठीक है, तो ये देखिए दूरी एक अदिश राशि है, चाल एक अदिश राशि है। ठीक है, ताप की बात करें, ताप यानी टेम्परेचर, टेम्परेचर, टेम्परेचर का मतलब ताप, ताप भी एक अदिश राशि है। और कुछ अदिश राशि की बात कर लेते हैं, जैसे आप बोल सकते हैं दाब, दाब भी एक अदिश राशि होता है, इसको बोला जाता है प्रेशर, प्रेशर। ठीक है, उसी तरीके से हम घनत्व की बात करें, घनत्व भी एक अदिश राशि होती है जिसे बोलते हैं डेंसिटी, डेंसिटी का मतलब घनत्व। और भी बहुत सारे उदाहरण हैं जिसे हम बाद में देखेंगे। ठीक है, मतलब जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे सारी चीज़ें अपन देखते जाएंगे। तो आप देखिए, हमने बोला कि अदिश राशि जिसमें केवल और केवल परिमाण होता है लेकिन दिशा न हो, वैसी राशि को बोला जाता है अदिश राशि। अदिश राशि की बात करें तो अदिश राशि वो होते हैं, और इनके उदाहरण की बात करें तो दूरी एक अदिश राशि है, चाल अदिश राशि है, ताप अदिश राशि होती है। केवल और केवल इनके पास परिमाण होते हैं, दिशा नहीं होती है। दाब की बात करें अदिश राशि, घनत्व भी एक अदिश राशि होती है। बात समझ में आ गई? तो ये अदिश राशि के उदाहरण हैं। ठीक है, अब हम बात करेंगे कि सदिश राशि क्या होती है, सदिश राशि को जानेंगे। ठीक है, चलिए देखिए, हम बात करते हैं कि वह भौतिक राशि जिसके पास परिमाण हो, जिसके पास परिमाण हो, ठीक है, और दिशा भी हो, यानी कि दोनों हो, परिमाण भी होना चाहिए और दिशा भी होना चाहिए। जिन भौतिक राशियों के पास ये दोनों चीज़ें होती हैं उन राशियों को बोला जाता है सदिश राशि, जिसे हम वेक्टर क्वांटिटी भी बोलते हैं। ठीक है, अगर इनके उदाहरण की बात करें तो जैसे आप इसमें ले सकते हैं विस्थापन, विस्थापन, तो विस्थापन एक अदिश राशि है, इसे बोला जाता है डिस्प्लेसमेंट, इसे बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट। ठीक है, उसके बाद वेग, वेग भी एक सदिश राशि है, इसको बोला जाता है वेलोसिटी। देखिए आपको ये सारी चीज़ें जाननी ज़रूरी है। जाननी ये ज़रूरी है कि डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, मतलब विस्थापन को डिस्प्लेसमेंट, वेग को वेलोसिटी बोला जाता है। फिर हम बात करेंगे त्वरण की, त्वरण यानी कि ये होता है एक्सिलरेशन, एक्सेलरेशन ये होता है। और इसके बाद बात करेंगे बल। बल को बोला जाता है force, F O R C E force, ये होता है, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे संवेग। संवेग तो संवेग क्या होता है? मोमेंटम, तो मोमेंटम ये। फिर आवेग, आवेग तो आवेग को बोला जाता है इम्पल्स, इम्पल्स ये होता है, ठीक है। और हम एक और देख लेते हैं विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र उसी तरीके से हम बात कर सकते हैं जैसे विद्युत क्षेत्र यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड। इसी तरीके से मैग्नेटिक फील्ड यानी कि चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र यानी कि मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। ये होते हैं आपके सदिश राशि और बहुत सारे उदाहरण हैं जिनको हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखिए हम अभी बात कर रहे थे सदिश राशि और अदिश राशि के बारे में, आप ये चीज़ समझिए। अच्छा, हम अदिश राशि में जैसे हम इसमें भार भी बोल सकते हैं, भार या द्रव्यमान, तो द्रव्यमान भी हमारा एक उदाहरण है, ठीक है। द्रव्यमान यानी जिसको मास बोला जाता है, ठीक है। अच्छा, लेंथ भी होता है, लेंथ यानी कि लंबाई। लेंथ की बात करें तो लेंथ यानी कि लंबाई, ये भी एक अदिश राशि होती है, ठीक है। तो अब समझिए सदिश राशि और अदिश राशि, आपको ये दो बातें समझ में आ गई। देखिए एक और होती है टेंसर क्वांटिटी। अच्छा, टेंसर क्वांटिटी को अपन बोलते हैं प्रदिश राशि, प्रदिश राशि, प्रदिश राशि यानी कि इनको बोला जाता है tensor quantity, tensor quantity, quantity जिसको बोलते हैं अपन प्रदिश राशि, ये बोलते हैं। अच्छा, आप ये चीज़ समझ लीजिए, कुछ भौतिक राशियां ऐसी होती हैं जिनके पास परिमाण और दिशा होते हुए भी, परिमाण और दिशा होते हुए भी वो सदिश राशि नहीं होती हैं, ठीक है। ये सब आप जब आगे धीरे-धीरे पढ़ेंगे तो आपको बहुत सारे वेरिएशन देखने को मिलेंगे, मतलब बहुत सारी चीज़ें अलग-अलग आपको देखने को मिलती हैं। तो कम से कम आप एक नई चीज़ देखे हैं कि जो स्केलर क्वांटिटी यानी अदिश राशि, सदिश राशि, इसके बाद भी एक क्वांटिटी होती है अलग टाइप की, एक राशि होती है जिसको बोलते हैं प्रदिश राशि। अगर हम इसकी बात करें तो देखिए हमने आपसे ये बताया कि कुछ क्वांटिटी, कुछ भौतिक राशियां ऐसी भी होती हैं जिनके पास दिशा और परिमाण होते हुए भी वो सदिश राशि नहीं होती हैं, ऐसी राशियों को बोला जाता है प्रदिश राशि, ठीक है। अब इनमें उदाहरण देख सकते हैं, जैसे, जैसे जड़त्व आघूर्ण, जैसे एक एग्जाम्पल आप ले सकते हैं जड़त्व आघूर्ण, ठीक है, ये एक एग्जाम्पल होता है इसका। तो इतनी बातें आपको समझ में आ गई। तो अब आप क्या करिए, बोर्ड स्क्रीन पे देखिए, आपको ये परिभाषा लिखनी है कॉपी में। पहले आप सारी चीज़ें समझ गए, इसके बाद आपको ये परिभाषा कॉपी में लिखनी है। तो ज़रा बोर्ड पे देखिए, देखिए हम बात करने जा रहे हैं कि भौतिक राशि, हम देखेंगे कि भौतिक राशि होती क्या है। तो कहेंगे कि वह राशि जिसे मापा जा सके तथा जिसके द्वारा जिसके द्वारा विभिन्न भौतिक घटनाओं को नियमों के रूप में समझाया तथा व्यक्त किया जा सके, भौतिक राशि कहलाती हैं। और भौतिक राशि जो होती हैं वो दो प्रकार की होती हैं, ये तो आपने देखा, एक सदिश और एक अदिश और दूसरा सदिश राशि। अदिश राशियाँ क्या होती हैं, यानी स्केलर क्वांटिटी की ये परिभाषा आपको लिखना है। देखिए है क्या कि अपन बोलेंगे कि वे भौतिक राशियाँ जिन्हें पूर्णतया व्यक्त करने के लिए परिमाण के साथ साथ दिशा सॉरी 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 वे भौतिक राशियाँ <clears throat> जिन्हें पूर्णतया व्यक्त करने के लिए केवल परिमाण की आवश्यकता होती है, अदिश राशियाँ कहलाती हैं। जैसे आप लिख सकते हैं, इसमें देख सकते हैं, दूरी, चाल, ताप, दाब, ऊर्जा, घनत्व, विद्युत घनत्व आदि, ये होती हैं आपकी अदिश राशियाँ। अब हम देखेंगे सदिश राशियाँ यानी वेक्टर क्वांटिटी के बारे में। हम कहेंगे कि वे भौतिक राशियाँ जिन्हें पूर्णतया व्यक्त करने के के लिए परिमाण के साथ साथ दिशा की भी आवश्यकता होती है तथा वे सदिश नियमों का पालन करती हैं, सदिश राशियाँ कहलाती हैं। जैसे जैसे विस्थापन, वेग, त्वरण, बल, संवेग, आवेग, वैद्युत क्षेत्र, धारा घनत्व। देखिए घनत्व और धारा घनत्व दो अलग-अलग चीज़ें होती हैं, ठीक है। चलिए एक नोट देखिए बोर्ड पे आपको दिख रहा है, कुछ भौ कुछ ऐसी भौतिक राशियाँ भी होती राशियों राशियाँ होती हैं जो परिमाण व दिशा द्वारा भी पूर्ण रूप से परिभाषित नहीं होती हैं। ऐसी भौतिक राशियाँ प्रदिश यानी कि टेंसर कहलाती हैं, जैसे जैसे जड़त्व, आघूर्ण, ठीक है। तो ये बातें आपको समझ में आ गई। चलिए इसके आगे का हम टॉपिक देखते हैं। अब हमारे आगे का टॉपिक है कि सदिश राशियों का निरूपण, सदिश राशियों का निरूपण या सदिशों का निरूपण। चलिए तो हमारी हेडिंग होगी Representation of vector यानी सदिशों का निरूपण। तो ये हमारी हेडिंग है, सदिशों का निरूपण।
इसको बोलते हैं Representation, Representation of vectors. ठीक है, चलिए देखिए, हम अगर ये कहें कि सदिशों को निरूपित कैसे किया जाता है, तो हम सदिशों को निरूपित करते हैं एक तीर के द्वारा, एक एरो के द्वारा। ठीक है, तो जरा उस चीज़ को देखिए। देखिए, अगर हम किसी सदिश की बात करते हैं तो इसे हम एक तीर के द्वारा निरूपित करते हैं और इसे जो बोला जाता है इसे टेल बोला जाता है। इसे क्या बोलते हैं? टेल। और इसे हम बोलते हैं हेड। तो ये चीज़ आप समझ लीजिएगा कि हम सदिशों को एक तीर के द्वारा निरूपित करते हैं जिसमें ये वाला हेड होता है और इस, सॉरी, इसको टेल बोलते हैं और इसको हेड बोलते हैं। ठीक है, और ये मान लेते हैं कि ए पॉइंट है और ये बी है। तो अगर ए से बी देखा जाए तो हम देखेंगे कि ए से बी तक की अगर दूरी, दूरी का मतलब लंबाई एल है, दोनों के बीच की लंबाई कितनी है? एल। तो ठीक है, तो एक चीज़ तो आप समझ गए कि सदिशों को हम एक तीर के द्वारा निरूपित करते हैं और लिखने का इसका तरीका क्या है। देखिए, ये टेल है ना, टेल यानी पूंछ, पूंछ को हम पहले लिखते हैं, ये हेड है, हेड को उसके बाद लिखते हैं, तो ऐसे लिखते हैं ए बी। और जब इसको निरूपित करना होता है तो टेल से हेड की तरफ जाते हैं और लिखते हैं ए बी वेक्टर। तो इसे बोला जाता है ए बी वेक्टर या ए बी सदिश इसे बोला जाता है। ठीक है, अब लेकिन आप इसको ऐसे अगर होता तो आप ए बी सदिश नहीं बोलते। ए बी सदिश कब बोला जाएगा? जब उसके ऊपर तीर हो, जब उसके ऊपर तीर हो। आप ये बात समझ गए। देखिए, अगर हम इसके बाद इसमें बात करें तो देखिए, अगर ए बी वेक्टर, तो ये ए बी वेक्टर जो है इससे हमें डायरेक्शन यानी दिशा मिलती है। क्या मिलती है? दिशा। इससे हमें ये पता चलता है कि किसी भी सदिश की दिशा क्या है। तो यहाँ पे हमें ये पता चला है कि ये ए टेल है और बी हेड है, तो इस सदिश की दिशा ए से बी की तरफ है, ए से बी की तरफ है। ठीक है, अब इसके देखिए एक चीज़ और आप समझ लीजिए, इसको बोला जाता है मॉड। मॉड जैसे ये दो लाइन अपन किसी के बीच में खींच देते हैं तो इसको बोलते हैं मॉड, और ये क्या देता है? परि-, परिमाण। इससे क्या पता चलता है? परिमाण। ठीक है, ये परिमाण को निरूपित करेगा मॉड। अब देखिए, जैसे हम ए बी लिखे हैं, अगर ए बी वेक्टर का मॉड कर दें, ए बी वेक्टर का मॉड कर दें तो ये हमें परिमाण देगा। क्या देगा? परिमाण देगा। और परिमाण को इंग्लिश में बोला जाता है मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड।
ठीक है, मतलब ये हमें मैग्नीट्यूड बताएगा। और अगर हम A B vector, A B सदिश के परिमाण यानी मैग्नीट्यूड की बात करें तो हम ऐसा लिख सकते हैं कि ए बी वेक्टर का जो मॉड है उसको देखिए लिखते हैं, हम ये लिख सकते हैं ए बी वेक्टर का मॉड बराबर ए बी, और ए बी लंबाई बताएगा, और ए बी की लंबाई कितनी दे रखी है, एल दे रखी है। बात को समझ में आई? तो सदिशों को इस तरीके से निरूपित किया जाता है। अब आगे एक और चीज़ समझिएगा, अगर मान लीजिए कुछ ऐसा हो जाए, अगर आपको एक सदिश दे रखा है और वो सदिश आप समझ लीजिए कि वो ऐसे है, मतलब ये ए है और ये बी है, ठीक है, ऐसे। तो इसको कैसे निरूपित करेंगे? तो देखिए इसको आप निरूपित ऐसे कभी मत करिएगा कि इस तरीके से कि बी से ए हम लिखेंगे ए बी और बी से ए, तो ये आप कभी भी नहीं लिख सकते हैं, ठीक है, आप ये कभी भी नहीं लिख सकते, उल्टी तीर आप कभी नहीं चलाएंगे। हमेशा आप बोलेंगे, अगर इसको लिखने का सही तरीका क्या है कि बी से ए की तरफ ना, तो बी ए वेक्टर, ये सही तरीका है, ठीक है। तो आप टेल से हेड की तरफ आइए, आप वैसे ही लिखिए जिस तरीके से लिखा गया है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि अगर इसकी बात करें तो इसकी डेफिनेशन आप बोर्ड स्क्रीन पे देखिए, जो आप लिखेंगे अपनी कॉपी में। देखिए ज़रा, देखिए सदिश को एक उचित पैमाना मारकर एक तीर से प्रदर्शित करते हैं, उस तीर की लंबाई को सदिश का परिमाण कहते हैं, या उस तीर की लंबाई सदिश के परिमाण को व्यक्त करती है, ठीक है। उस तीर की दिशा सदिश की दिशा को बताती है, उस तीर की दिशा सदिश की दिशा को बताती है। आप ये चीज़ समझ गए। तो देखिए आप कभी भी इस तरीके से नहीं लिखेंगे, आप जब भी लिखेंगे इस तरीके से लिखेंगे। क्लियर है? चलिए आगे की कहानी देखते हैं। अब इसके बाद हम बात करेंगे कि सदिशों का प्रकार, यानी सदिशों, सदिश जो होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं। तो अब हम बात करेंगे सदिशों के प्रकार को लेकर। देखिए ये जो चैप्टर है ये काफ़ी इम्पोर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। अगर ये चैप्टर आपको आता है तो जो भौतिक विज्ञान यानी physics जो हमारी है 11th की, उसे करने में बहुत ही आसानी होगी। और इसके बाद भी अगर हम पढ़ाई आगे जारी रखते हैं, जैसे ट्वेल्थ, ट्वेल्थ में भी इसकी ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। लेकिन ये आपका बेसिक होता है, यहाँ अगर चीज़ों को सीख लेते हैं तो इसी का आगे यूज़ करते हैं। बहुत सारे बच्चों, बच्चे जो इन, इस चैप्टर को नहीं पढ़े होते हैं वो समझ ही नहीं पाते हैं कि हो क्या रहा है। तो कम से कम आपको ये तो पता चलेगा ना कि ये हो क्या रहा है। तो इसके लिए ये चैप्टर बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। चलिए अब हम बात करने वाले हैं सदिशों के प्रकार। सदिशों के प्रकार, यानी हम बात करेंगे यहाँ पर type of type of vectors, sadishon ke prakar, ये इसकी बात करेंगे। देखिए sadishon के बहुत सारे टाइप्स आएंगे, हम एक एक करके देखते जाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं हम समान सदिश की। समान सदिश, जरा इस चीज़ को देखिए कि समान सदिश यानी इसको बोला जाता है इक्वल वेक्टर। इसको क्या बोलते हैं? इक्वल वेक्टर यानी समान सदिश। अब यहाँ जरा देखिए जो इक्वल वेक्टर होता है वो होता क्या है, तो यहाँ पर हम ये बोलते हैं कि दो ऐसे वेक्टर, दो ऐसे वेक्टर जिनकी दिशा और परिमाण यानी लंबाई, जिनकी दिशा और लंबाई समान हो, ऐसे सदिश को बोला जाता है समान सदिश यानी इक्वल वेक्टर। ठीक है, जैसे आप समझिए कि एक वेक्टर ये दे रखा है, अब आप तो समझ गए कि सदिश को हम ऐसे निरूपित करते हैं, इसे आप बोलेंगे ए बी वेक्टर। ये ए बी वेक्टर है जिसकी लंबाई एल है, जिसकी लंबाई एल है। आप तो ये समझ गए ना कि ये ए है और ये बी है। उसी तरीके से एक और सदिश ले लेते हैं सी डी वेक्टर, तो ये रहा सी और ये रहा डी, इसे लिखेंगे सी डी वेक्टर जिसकी लंबाई एल है। ठीक है, तो ये ए बी वेक्टर है, ये सी डी वेक्टर है, दोनों की लंबाई एल है। तो हम यहाँ पे बोलेंगे कि ए बी वेक्टर जो है वो सी डी वेक्टर के बराबर है। ठीक है, ए बी वेक्टर जो है वो सी डी वेक्टर के बराबर है, ये आप बोलेंगे। अगर इनके परिमाण की बात करें तो परिमाण क्या होगा, ए बी वेक्टर का मॉड और ये सी डी वेक्टर का मॉड, और इन दोनों की लंबाई क्या है, एल है, बराबर है। अच्छा, ये दोनों, दोनों वेक्टर जो समान सदिश होते हैं वो एक दूसरे के पैरेलल यानी समांतर भी होते हैं। ठीक है, तो हम इसे ऐसा भी लिख सकते हैं कि ए बी वेक्टर पैरेलल होगा सी डी वेक्टर के, हम ऐसा भी लिख सकते हैं। तो अब एक चीज़ और समझिएगा, समान सदिश की बात करें तो दोनों का मुंह एक तरफ है, तो जैसे एक सदिश ये है, दूसरा सदिश ये है, दोनों का मुंह जब एक तरफ है तो इनके बीच का कोण जो बनेगा वो ज़ीरो डिग्री होगा। जैसे आप ये समझिए कि एक सदिश ये रहा और दूसरा सदिश भी हम इसी के ऊपर बना देते हैं, हम ऐसे बना देते हैं, ये ए बी सदिश है, ए बी वेक्टर है और ये सी डी वेक्टर है, तो दोनों एक ही यानी कि दोनों का मुंह एक तरफ है तो इनके बीच का जो कोण होगा वो ज़ीरो डिग्री होगा। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है कि अगर समान सदिश हैं तो इनके बीच का कोण यानी थीटा की वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो डिग्री। तो ये आपको बात ध्यान रखनी है कि समान सदिश के बीच का कोण ज़ीरो डिग्री होता है। इस तरीके से ये हमारा ख़त्म होता है समान सदिश। अब हम बात करेंगे ऋणात्मक सदिश के बारे में। हम ये देखेंगे कि जो ऋणात्मक सदिश होता है वो क्या होता है, ठीक है, यानी निगेटिव वेक्टर की बात करेंगे। हाँ जी, चलिए अब हम बात करेंगे निगेटिव वेक्टर यानी ऋणात्मक सदिश। ऋणात्मक सदिश जिसे बोला जाता है निगेटिव वेक्टर, निगेटिव वेक्टर, ठीक है। अब निगेटिव वेक्टर यानी ये दूसरा है। अब ये क्या होता है, तो अगर हम निगेटिव वेक्टर की बात करें तो हम ये कहेंगे कि दो ऐसे वेक्टर जिनका परिमाण समान है, जिनका परिमाण यानी लंबाई समान हो लेकिन उनकी दिशा विपरीत हो, उनकी दिशा क्या हो, विपरीत हो, ऐसे सदिश को हम बोलते हैं ऋणात्मक सदिश यानी निगेटिव वेक्टर, ठीक है। अब यहाँ समझिए, जैसे एक सदिश ये रहा ए बी वेक्टर, ये बोल देते हैं, ये ए है और ये आपका बी है। उसी तरीके से एक सी डी वेक्टर यानी हम बोल देते हैं कि ये आपका, ये आप ऐसे समझ लीजिए कि ये सी है और ये डी है, इसको बोलेंगे सी डी वेक्टर। इसकी लंबाई एल है और इसकी भी लंबाई एल है, ठीक है। तो हम यहाँ पे ये बोलेंगे कि A B vector, A B vector और सी डी वेक्टर में दोनों में आगे माइनस लगा देंगे कि अगर ए बी वेक्टर प्लस में है तो सी डी वेक्टर माइनस में। ये चीज़ हम थोड़ा आगे समझेंगे कि ये माइनस क्यों लगाया गया है, ठीक है। लेकिन अगर इनके परिमाण की बात करें तो ए बी वेक्टर का मॉड और सी डी वेक्टर का जो मॉड आएगा वो उनकी लेंथ बराबर होगी। आप एक चीज़ समझ लीजिएगा कि किसी के भी अगर हम मॉड लगा देते हैं, किसी भी वेक्टर के ऊपर मॉड लगा देते हैं तो वो पॉजिटिव हो जाएगा। यानी कि अगर माइनस पाँच है और फिर मॉड कर देते हैं तो ये प्लस पाँच होके निकलता है। मॉड एक ऐसी फैक्ट्री, ऐसी मशीन होती है जिसमें आप निगेटिव डालते हैं और बाहर पॉजिटिव निकलता है। कुछ इस तरीके से आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। अच्छा, अगर इनके बीच का कोण देखा जाए तो कोण क्या होगा, तो दोनों के बीच का कोण होगा 180 डिग्री। दोनों के बीच का कोण क्या होगा, 180 डिग्री। आप खुद समझ लीजिए कि एक सदिश अगर इधर की तरफ है और दूसरा ये एक इधर की तरफ है तो दोनों के बीच का कोण कितना बनता है, 180 डिग्री। तो आप ये बात ध्यान रखेंगे कि जो ऋणात्मक सदिश होता है उसके बीच का कोण 180 डिग्री होता है, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा निगेटिव वेक्टर यानी ऋणात्मक सदिश भी कंप्लीट होता है। इसके बाद हम बात करेंगे समांतर सदिश की, समांतर सदिश की, ठीक है।
अब जरा समझते हैं कि समांतर सदिश क्या होता है। समांतर सदिश को बोलते हैं पैरेलल वेक्टर। ये है हमारा थर्ड और इसे हम बोलेंगे समांतर समांतर सदिश यानी पैरेलल पैरेलल वेक्टर ये बोलेंगे, ठीक है। अगर हम समान हाँ जी, तो चलिए देखिए, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे समांतर सदिश के बारे में, ठीक है। अब जरा इस चीज़ को समझिए कि होता क्या है। देखिए, हम इसमें ये बोलते हैं कि दो ऐसे सदिश या दो ऐसे वेक्टर, मान लीजिए एक ये है और एक ये है, ठीक है, तो ये ए बी वेक्टर होगा, बिल्कुल। अब देखिए इसमें क्या होता है कि समांतर सदिश में कि दो सदिश जो होंगे उनकी दिशा एक ही होनी चाहिए, दो दिशा दोनों की एक ही होनी चाहिए। ये सी है और ये डी है, तो ये होगा सी डी वेक्टर, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान देखिए, आप ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर ए बी वेक्टर जो है वो समांतर यानी पैरेलल है सी डी वेक्टर के, ये चीज़ ठीक है। यहाँ पर आप एक चीज़ और देख रहे हैं कि जो ए बी का मैग्नीट्यूड है यानी कि ए बी का जो परिमाण है वो सी डी के परिमाण के बराबर नहीं है, क्योंकि इसकी लंबाई अलग है लेकिन इसकी लंबाई अलग है, लेकिन फिर भी ये दोनों समांतर सदिश हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एक और देख सकते हैं ये कि ये मान लीजिए कि ई एफ ये है, तो ये ई एफ वेक्टर हो जाएगा, ठीक है। और दूसरा जो है इसमें आप ये ले लीजिए जी एच, तो ये जी एच वेक्टर हो गया, ठीक है। जी एच वेक्टर, इसकी लंबाई एल और इसकी लंबाई एल, दोनों की दिशा एक ही है, तो यहाँ पे हम बोलेंगे कि ई एफ समांतर, ई एफ वेक्टर है समांतर यानी पैरेलल है जी एच वेक्टर के। उसी तरीके से अगर यहाँ पे बात करें कि ई एफ वेक्टर का जो मॉड यानी मैग्नीट्यूड है वो जी एच वेक्टर के मैग्नीट्यूड के बराबर है, ठीक है। हम दोनों की लंबाई कितनी है, एल है, लेकिन अगर यहाँ पे देखा जाए तो इसकी लंबाई एल वन ले लीजिए और इसकी लंबाई एल टू, तो देख रहे हैं कि दोनों की लंबाई अलग-अलग है, दोनों की लंबाई अलग-अलग है। यहाँ पर इसकी लंबाई एल वन है और इसकी लंबाई एल टू है, हम ऐसा बोलेंगे, ठीक है। फिर भी, फिर भी ये दोनों समांतर सदिश यानी पैरेलल वेक्टर हैं। हम कहेंगे कि दो ऐसे वेक्टर जिनकी दिशा एक ही हो, लंबाई चाहे अलग-अलग हो चलेगा, ये होते हैं समांतर सदिश। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें आप समझिए, इससे न्यूमेरिकल यानी कि जो क्वेश्चंस आएंगे वो क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। आपको वेक्टर जो चैप्टर हम पढ़ रहे हैं इसमें इस तरीके के क्वेश्चन जो आएंगे आप देख सकते हैं। देखिए आपको जो हम अभी चीज़ बता रहे हैं ना, ये कुछ देर बाद हम आपको एक्सप्लेन करेंगे, लेकिन अभी यहाँ समझिएगा कि जैसे एक ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस यानी वाई अक्ष है, और ये जेड एक्सिस यानी जेड एक्स है, ठीक है। अगर इस दिशा की बात करें तो ये आई कैप है, इसमें ये जे कैप है और इसमें ये के कैप है। ज़रा यहाँ समझिएगा, दो ऐसे वेक्टर, अब थोड़ा सा आपको हम बोल रहे हैं ना, अभी आप देख लीजिए, इसके बाद जब आपको आ, मतलब जब मेन टॉपिक पे आएंगे, जो इसका ये टॉपिक है, तो वहाँ पे आपको बात समझ में आएगी। लेकिन फ़िलहाल अभी देखिए, मान लीजिए कि एक वेक्टर ए बी है, ए बी ये ए एक्स आई कैप है plus A Y J cap है plus A Z K cap है, ऐसा। एक दूसरा वेक्टर है सी डी वेक्टर, वहाँ पे ये है B X I cap plus B Y J cap plus C Y K cap, ऐसा है, ठीक है। हाँ जी, चलिए देखिए, हम ये बोल रहे हैं कि ए बी वेक्टर एक है और दूसरा सी डी वेक्टर है, दोनों समांतर हैं। दोनों कैसे हैं? समांतर। तो एक रिलेशन देखने को मिलता है कि अगर ए बी वेक्टर और सी डी वेक्टर यानी ए बी सदिश और सी डी सदिश दोनों अगर समांतर हैं तो आपको ये देखने को मिलेगा कि A X upon B X बराबर होगा, यानी कि ये अपॉन ये बराबर होगा A Y upon B Y के, A Y upon B Y के, और ये बराबर होगा A Z upon C Z के, सॉरी यहाँ पे बी वाई होगा तो ये B Y, A Y A Z upon B Z के ये बराबर होगा, मतलब इनका रेशियो जो होगा अनुपात वो आपस में बराबर होगा। तो ये हमारे सामने इस तरीके का क्वेश्चन आएगा कि दो सदिश हैं, दोनों समांतर हैं, तो फिर आप इनमें से कोई वैल्यू पूछेगा, किसी का मान पूछेगा, आपको बताना होगा, लेकिन फिलहाल ये आप समझ लीजिए, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा ये ख़त्म होता है समांतर सदिश। अब हम नेक्स्ट की बात करेंगे और नेक्स्ट हमारा होने वाला है प्रति समांतर सदिश, ठीक है। चलिए ये इसको ऐसे ही रहने दो, अभी कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, चौथा हम देखते हैं तो फोर्थ है हमारा प्रति समांतर सदिश। प्रति समांतर सदिश। अब यहाँ पे जरा आप ध्यान से समझिएगा, प्रति समांतर सदिश को बोला जाता है एंटी parallel, anti parallel vector, ये बोला जाता है प्रति समांतर सदिश, ठीक है। अब जरा इस चीज़ को आप समझिएगा, हम यहाँ पे बोलते हैं कि दो ऐसे वेक्टर जिनकी दिशा एक दूसरे के विपरीत हो, एक दूसरे के अपोजिट हो, ऐसे सदिश को बोला जाता है प्रति समांतर सदिश यानी एंटी पैरेलल वेक्टर। ये ए है, बी, तो ये होगा ए बी वेक्टर और ये आपका चला जाएगा सी डी वेक्टर, अगर ये सी और ये डी है, सॉरी ये आप डी ले लीजिए, नहीं नहीं डी, हाँ ये डी ले लीजिए और ये सी ले लीजिए, तो सी डी वेक्टर ये हो गया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अगर देखा जाए तो एंटी पैरेलल वेक्टर में आप देख रहे हैं कि दोनों एक ए बी वेक्टर है, दूसरा आप देख रहे हैं कि सी डी वेक्टर है, आगे माइनस हो जाएगा। जब इनकी दिशा अपोजिट होगी तो या ये दोनों तभी बरा, सॉरी सॉरी यहाँ हमने एक चीज़ गड़बड़ कर दी, ये दोनों एंटी पैरेलल हैं। एंटी पैरेलल में आप बोल सकते हैं कि ए बी वेक्टर है एंटी पैरेलल, तो यहाँ पे एंटी पैरेलल आप लिख लेंगे सी डी वेक्टर के। अब यहाँ समझिएगा, हमने पीछे भी देखा था कि इन दोनों की लेंथ बराबर हो सकती है और नहीं भी होगी तब भी चलेगा, लेकिन दोनों की दिशा क्या होनी चाहिए, अपोजिट, विपरीत। तो ऐसे सदिश को बोला जाएगा एंटी पैरेलल वेक्टर या प्रति समांतर सदिश, ठीक है। यहाँ पे अगर कोण की बात करें तो दोनों के बीच का कोण कितना होगा, 180 डिग्री होता है, ठीक है, 180 अंश होता है। तो ये आप ध्यान रखेंगे। पैरेलल सदिश जो होता था यानी समांतर सदिश, दोनों की दिशा एक ही होती थी, तो दोनों के बीच का जो कोण आता था वो ज़ीरो डिग्री होता था। तो इसे आप समझ सकते हैं, ठीक है। अच्छा, बोर्ड स्क्रीन पे आप चाहें तो देख लीजिए, ये आपको दिया है। बोल इसमें ये रहा है कि यदि दो सदिश ए तथा बी की दिशाएँ जब विपरीत हों तब वे प्रति समांतर सदिश कहलाते हैं, ठीक है। और इनके बीच का कोण जो होता है वो 180 अंश होता है, ठीक है। अब हम बात करेंगे संरेखीय सदिश के बारे में, ठीक है। अब हम देखेंगे संरेखीय सदिश यानी कोलिनियर वेक्टर। अब समझेंगे कि कोलिनियर वेक्टर क्या होता है। हाँ जी, चलिए अगर हम यहाँ पे बात करें तो ये फिफ्थ हमारा है, है यहाँ पे संरेखीय, संरेखीय सदिश, जिसको हम बोलते हैं कोलिनियर वेक्टर। कोलिनियर वेक्टर हम ये बोल सकते हैं, ठीक है। जरा इसे समझिए, अच्छा चलिए आगे देखिए, कोलिनियर वेक्टर क्या होता है। हम ऐसा बोलते हैं कि ऐसे दो सदिश जो एक ही लाइन पर लाई करते हों या एक ही लाइन के अलोंग हो। अब जरा इस चीज़ को समझिए, हम कर रहे हैं संरेखीय सदिश, जैसे ये एक लाइन है, ठीक है, एक सदिश ये है और दूसरा सदिश भी ऐसा ही या इसी के ऊपर हो, ठीक है, इसी के ऊपर हो। तो मान लीजिए कि ये जो पुराना वाला सदिश है वो ए बी वेक्टर है और नया वाला जो सदिश ये बना है ये सी डी वेक्टर है, ऐसा हो सकता है। तो जब दोनों एक ही लाइन के अलोंग हो या एक ही लाइन पे हों तो ऐसे सदिश को बोला जाता है संरेखीय सदिश। अब देखिए दोनों की दिशा एक है तो एंगल यानी कोण कितना होगा, ज़ीरो डिग्री। लेकिन हम संरेखीय सदिश इसे भी बोलेंगे कि एक की दिशा इधर हो और दूसरे की जो दिशा हो इसी के विपरीत इधर हो, ठीक है, ये ऐसे। तो अगर मान लीजिए पुराना वाला ए बी वेक्टर ऐसा हो जाता है और नया वाला जो है वो सी डी वेक्टर ऐसा हो जाता है, तो इसे भी हम संरेखीय सदिश बोलेंगे। संरेखीय सदिश में ऐसा होता है कि दो सदिश जो होते हैं वो एक ही लाइन पर होते हैं, उनकी दिशा एक जैसी भी हो सकती है और विपरीत भी हो सकती है, ठीक है। अगर इसमें देखा जाए तो इन दोनों के बीच का कोण जो होगा वो 180 डिग्री होगा, ठीक है, मतलब 0 डिग्री भी हो सकता है, 180 डिग्री भी हो सकता है, ठीक है।